Hello dear friends, so once again welcome back to my YouTube channel Sudhir Defence Academy. सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है and guys thank you so much for your eternal love and support. पिछले एक महीने से और डेढ़ महीने से मैं बहुत प्रॉब्लम से गुजर रहा हूं, ऐसे ही फिजिकली प्लस प्यारे साथियों मैं उन सभी बच्चों के लिए अभी कंटिन्यूअसली आपने बहुत सपोर्ट किया मुझे, इवन वीडियो अपलोड होने ना होने के बावजूद भी, और अभी रेगुलरली हम लोग चैनल पर बहुत जल्दी अपडेट होके और एक बड़े लेवल पर आपके लिए कंटेंट्स लेकर आ रहे हैं। बहुत सारे बच्चों ने बोला navy के बारे में, मैं बहुत ही ब्रीफली सारी चीजें क्लियर करने वाला हूं आप सभी को, और ध्यान से इस वीडियो को देखिए। चार से लेके पांच मिनट का ये वीडियो होने वाला है आपके सामने, सारे डाउट्स आपके क्लियर करने वाला हूं। navy ने क्या बड़े चेंजेस लिए हैं इस बार नोटिफिकेशन में। बड़ी खुशखबरी यह है कि navy ने सभी को मौका दिया है। अभी परसेंटेज का कनेक्शन खत्म कर दिया गया है, जो भी फॉर्म फिलअप सही करेगा उसका Admit Card वापस आएगा। उन सभी बच्चों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है जो बहुत टाइम से navy के ऑनलाइन एग्जाम होने का वेट कर रहे थे। सबसे बड़ा पॉइंट क्या है, एप्लीकेशन डेट क्या है प्यारे बच्चे, आठ दिसंबर से लेके सत्रह दिसंबर, आठ दिसंबर से सत्रह दिसंबर तक फॉर्म भरना शुरू होगा। आठ दिसंबर से पहले मैं बता दूंगा, आपको कोई गलती नहीं करनी होगी, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। कोई भी डाउट है प्लीज कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा, और एक एक पॉइंट प्यारे बच्चे मैं आज क्लियर करने वाला हूं, एक एक चीज आपके बारे में क्लियर करूंगा। और navy के हिस्ट्री में यह बहुत दिनों बाद हो रहा है, पहली बार ऐसा हो रहा है जहां फीमेल को भी, जहां पर लड़कियों को भी शामिल किया जा रहा है। प्यारे बच्चे गर्ल्स के लिए भी बहुत अच्छा मौका है जो डिफेंस को ज्वाइन करना चाहती हैं एज agniveer. एयरफोर्स ने ऑलरेडी पहले ही अलाउड कर दिया है, फाइनली navy ने भी फीमेल्स को अलाउड कर दिया है, और बाकी फीमेल्स के लिए बहुत अच्छा मौका है एंड गर्ल्स अलाउड हैं। बैच बोला गया इसको जीरो फर्स्ट टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री, ये zero first two thousand twenty three first intake batch होगा। एंड नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है, वैकेंसीज की संख्या कितनी है, चौदह सौ। कुछ बच्चों को डिसअपॉइंटिंग लग रहा होगा ये सुनकर कि सर वैकेंसी को रिड्यूस कर दिया गया है, वैकेंसी को कम कर दिया गया है। प्यारे बच्चे, it doesn't matter how many vacancies the notification has notified और रिलीज्ड। यदि आपके अंदर जज्बा है प्यारे बच्चे और तैयारी करने का एक जुनून है तो दस वैकेंसी पर भी आप सिलेक्शन ले पाओगे। लेकिन मैं अभी आगे बताऊंगा कि क्या स्ट्रेटजी, एक पूरा वीडियो मैं बहुत जल्दी लेके आने वाला हूं, किस तरह से आपको हमारे पास जितना टाइम है, फरवरी के फर्स्ट वीक में एग्जाम है इसका navy का, और किस तरह से हमें एयरफोर्स और navy दोनों का साथ में प्रिपरेशन करना होगा। बहुत ही जल्दी चैनल पर अपलोड होगा। नंबर ऑफ वैकेंसीज फोर्टीन हंड्रेड है, चौदह सौ वैकेंसीज है। नेक्स्ट इंटेक में एक बड़ी बात बोल रहा हूं मैं आपको, शायद किसी ने ये आपको बताया होगा लेकिन मैं फिर कंफर्म अभी कर रहा हूं।
नेक्स्ट वैकेंसी में नेक्स्ट जो इंटेक होगा इसका उसमें वैकेंसी जिससे बढ़कर आएँगी कम से कम एक हज़ार और बारह सौ। ये आप लिखवा कर ले लीजिएगा, ये मैं अभी बता देता हूँ आपको, इसलिए पूरा जान लगा दीजिए। नेक्स्ट इंटेक भी ऑनलाइन होगा और उसमें वैकेंसी काफ़ी बढ़कर आएँगी, तीन हज़ार के आसपास वैकेंसी होंगी, क्योंकि पहला ट्रायल है। ऑनलाइन एग्ज़ाम का मतलब है सभी के Admit Card वापस आएँगे, अभी परसेंटेज का कोई लफड़ा नहीं होगा, जो भी फॉर्म सही फिल करेगा उसका Admit Card आएगा प्यारे बच्चे। और इसकी योग्यता क्या रखी गई है? Ten plus two completed math और बायोलॉजी। इस सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें आर्ट वाले बच्चे अलाउड नहीं है, जिन्होंने ट्वेल्थ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस से किया हुआ है, इन किसी एक सब्जेक्ट से किया हुआ है, चाहे केमिस्ट्री हो ट्वेल्थ में बायोलॉजी या कंप्यूटर हो, वो सभी बच्चे इसमें अलाउड हैं, भर सकते हैं। याद रखिएगा आर्ट वाले बच्चे नहीं भर पाएँगे। और सबसे बड़ी बात एज क्राइटेरिया, ध्यान से सुनिएगा गाइस, नोटिफिकेशन इसे नोटिस कर लीजिएगा, इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। एक मई 2002 से 31 अक्टूबर 2005 बहुत सारे बच्चों को इसमें शामिल कर लिया गया है। एक मई 2002, मैंने पहले भी शायद आपको पता होगा इसकी एज लिमिट बताई थी, मैंने कहा था जून 2002 से और दिसंबर या अक्टूबर 2005 तक आप मेरा पुराना वीडियो देख लीजिएगा, मैंने शॉर्ट वीडियो अपलोड किया था। एक मई 2002 से 31 अक्टूबर 2005 रखी गई है। और अभी हम बात करेंगे उन सभी बच्चों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, कितना अच्छा मौका होगा कि उसी टाइम पर हम एयरफोर्स का एग्जाम दे चुके होंगे और अगले वो भी क्लियर हो चुका होगा, और अगले हमारे फरवरी के फर्स्ट वीक में हमारे पास navy का एग्जाम हो चुका होगा। फरवरी के सेकंड वीक में मैंने आपको बता दिया, थर्ड वीक के आसपास हमारे पास जीडी हो रहा होगा फेज सेकंड। बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी डिजर्विंग एस्पायरेंट्स के लिए। और रिटन एग्जामिनेशन, पीएफटी और मेडिकल, जैसा कि आपको पता होगा तीन फेज होंगी। ऑनलाइन एग्जाम होगा जिसको कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम माना जाएगा, सीबीटी एंड पीएफटी का मतलब है प्यारे बच्चे फिजिकल, और उसके तुरंत बाद मेडिकल होगा। मेडिकल में दो स्टेज होंगी, एक इनिशियल मेडिकल और एक डायरेक्ट जो चिल्का पर होगा, ठीक है। सबसे बड़ी बात है स्टेट वाइज कट ऑफ जाएगी, जैसा कि पहले होता रहा है। navy हमेशा याद रखिएगा नंबर ऑफ वैकेंसीज के आधार पर स्टेट वाइज कट ऑफ निकालेगा। इसके वीडियोस आगे आपको मिलते रहेंगे कि सर किस तरह से किस स्टेट की कितनी कट ऑफ जाएगी, मैं आपको बिल्कुल एक्यूरेट और सटीक डेटा देने वाला हूं। सबसे बड़ी बात कर लेते हैं सर, हंड्रेड क्वेश्चन है, हंड्रेड मार्क्स के हैं और एक घंटे का टाइम है। इसका मतलब सिलेक्शन केवल प्यारे बच्चे वही लेगा जो टाइम को मैनेजमेंट कर लेगा और विद एक्यूरेसी के साथ में, क्योंकि सबसे बड़ी बात है यहां नेगेटिव मार्किंग एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा।
navy ने ऑफिशियली वे बोल दिया है, नोटिफिकेशन में रिलीज किया गया है कि there is a negative marking और there will be a negative marking of one by fourth और point two five. If a candidate select a question wrongly then the number of uh, marks will be deducted 0.25। मतलब एक बट्टे चार या चार क्वेश्चन गलत करते हैं तो एक सही क्वेश्चन आपका चला जाएगा। इंग्लिश सब्जेक्ट है, साइंस है, मैथ है और जीएस, जीए जनरल अवेयरनेस बोला जाता है। 100 क्वेश्चन है, 100 मार्क्स हैं, एक घंटे का टाइम है। और यार एक बीच में बात बोलना चाहूंगा मैं, तुम सभी बच्चों ने यार सच में बोल रहा हूं, दिल से बोल रहा हूं, from my bottom of heart, आप सभी ने इतना प्यार मुझे दिया है। आपके कमेंट जब मैं पढ़ता हूं, आप जेन्युइनली जो लिखते हैं, दिल मतलब गार्डन गार्डन हो जाता है प्यारे बच्चे। और इसी तरह से आप प्यार बनाए रहिए। अभी मैं आपसे वायदा करता हूं, 1 दिसंबर से उन सभी बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूं, 1 दिसंबर से फेज सेकंड के सारे टॉपिक्स मैं आपको डे बाय डे पढ़ाने वाला हूं। फेज सेकंड की मेरी गारंटी याद रखिएगा। और आगरा में एक बड़ी डिफेंस एकेडमी दूसरा जो नया मथुरा के बाद में हमने सेटअप किया है, वहां पर भी आप आ सकते हैं। नेगेटिव मार्किंग रहेगी, ये बिग रोल प्ले करेगा, याद रखिएगा। स्टेट वाइज कट ऑफ होगी और वही सिलेक्शन ले पाएगा जो टाइम मैनेज कर पाएगा, क्योंकि बहुत बड़ी बात है एक घंटे में 100 क्वेश्चन करना। और एक और चीज, इन सभी सब्जेक्ट में प्यारे बच्चे आपको सेक्शनल कट ऑफ अलग-अलग हर सब्जेक्ट में पास होना होगा। वो navy डिसाइड करेगा कि हर सब्जेक्ट का सेक्शनल कट ऑफ कितना होगा। ये navy डिसाइड करेगा कि हर सब्जेक्ट का सेक्शनल कट ऑफ क्या रहा, ओवरऑल कट ऑफ क्या रहा, ये आपके हाथ में नहीं है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि Exam Date बच्चे पूछ रहे हैं तो ये क्लियर कर देता हूं, नोटिफिकेशन में लिखा हुआ है या तो जनवरी के लास्ट वीक में या फरवरी के फर्स्ट वीक में। आपको क्लियर बता देता हूं सर, एग्जाम जो डेट है वो फरवरी के फर्स्ट वीक में 2023, फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी 2023 को याद रखिएगा, ये Exam Date है। आप समझ लीजिए आपके पास कितना टाइम है। और अभी भी जो सोए हुए हैं बच्चे और जो भाग्य के भरोसे बैठे हुए हैं कि सर जो भाग्य में होगा कुछ नहीं होने वाला है, याद रखिएगा मैं क्लियरली बात करने वाला हूं। सिलेक्शन उन्हीं का होना है जिन्होंने प्लानिंग के तहत, जो अभी से प्लानिंग कर लेंगे। फॉर्म की डेट क्या है, 8 दिसंबर से 17 दिसंबर। जिस दिन आप फॉर्म भर जाए उसके अगले दिन से आपकी प्लानिंग हो जानी चाहिए किस तरह से पढ़ना होगा। एयरफोर्स का भी साथ में है, navy भी साथ में है। मैरिड कैंडिडेट्स के लिए अलाउड नहीं होगा, अनमैरिड कैंडिडेट्स के लिए अलाउड होगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज, फाइनल जो मेरिट लिस्ट होगी सर वो क्या कब आएगी, अप्रैल 2023। आप समझ लीजिए कितना जल्दी, कितना बेहतर होगा कि अप्रैल में आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी होगी प्यारे बच्चे, अप्रैल के लास्ट वीक में आपकी ज्वाइनिंग हो चुकी होगी। इधर जून में हमारे पास एयरफोर्स की ज्वाइनिंग हो चुकी होगी जिसके फॉर्म अभी चल रहे थे।
ये दोहरा और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है प्यारे बच्चे। तो सभी बच्चों से मेरा निवेदन है, एक फॉर्म भरने के बाद में एक प्लानिंग के तहत अभी मैं बहुत ही बेहतरीन एक स्ट्रेटजी वीडियो लेके आऊंगा, एक एक बात आपको क्लियर कर दूंगा, किस तरह से पढ़ना है, सेक्शनल कट ऑफ कैसे क्लियर करना है, हाईएस्ट स्कोर कैसे करेंगे, और इस पर बहुत ही जल्दी एक कट ऑफ का वीडियो मैं आपको बता दूंगा कंफर्म कि भाई स्टेट वाइज कट ऑफ में और सेक्शनल कट ऑफ क्या अप्रोक्सीमेट रहने वाली है। आपके कोई भी क्वेरी हो प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, 100% मैं कोशिश करूंगा उसका रिप्लाई देने की। And thank you so much once again for your continued support and love. जय हिंद।